नमस्ते दोस्तों, जोहार। मैं निमित सर आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के डिमांड को देखते हुए मैं आज इस वीडियो के माध्यम से क्लास ट्वेल्थ के हिस्ट्री यानी इतिहास के top ten exam related important subjective type questions बताने वाला हूं, जो आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में भी काम आने वाले हैं। और ये सारे के सारे क्वेश्चंस जैक के तरफ से एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं और आपके एग्जाम में आने के चांसेस भी बहुत ज्यादा है। तो शुरू से अंत तक बने रहिए और जो भी स्टूडेंट्स इस चैनल पर पहली बार आए हैं वे जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे, क्योंकि अब लगातार हिस्ट्री यानी इतिहास के वीडियोस अपलोड होने वाली है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक करें और सारे दोस्तों को भी शेयर कर दें, ठीक है। पढ़ाई में एक्सपर्ट बनिए दोस्तों, ठीक है। जब भी पढ़ाई करने बैठे ये सोचे कि आखिरी बार पढ़ रहा हूं, क्या सोचे? आखिरी बार पढ़ रहा हूं, ऐसा सोचिए, ठीक है। कल ही मेरा एग्जाम है, मैं आखिरी बार पढ़ रहा हूं, ऐसा कीजिए दोस्तों। यकीन मानिए दोस्तों, ऐसा कीजिएगा आप लोग तो तैयारी आपका अलग लेवल का हो जाएगा, ठीक है। और आप बेहतर से बेहतर मार्क्स लाकर एग्जाम में टॉप करेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अभी से इसी सोच के साथ आगे बढ़िए, क्योंकि अब मात्र 30 दिन बचे हैं, यानी एक महीना बचे हैं आपके एग्जाम को, ठीक है। तो चलिए अभी से जुट जाइए। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख सकते हैं दोस्तों, हिंदू धर्म के दो महाकाव्यों के नाम लिखिए। क्या है क्वेश्चन देख सकते हैं, हिंदू धर्म के दो महाकाव्यों के नाम लिखे। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों 2018 में आया। कब आया दोस्तों? 2018 में जैक के तरफ से पूछा गया है। तो दो याद रखिएगा, एक है रामायण और दूसरा महाभारत। याद रखिएगा, हिंदू धर्म के दो महाकाव्य का नाम, एक है रामायण तो दूसरा नाम है महाभारत, याद रखिएगा, ठीक है। तो आप लोग एक क्वेश्चन का आंसर बताइए, ये जो महाभारत युद्ध हुआ था ये किन दो परिवार के बीच हुआ था और यह कितने दिनों तक चला था? आप लोग कमेंट में बताइए कि जो महाभारत युद्ध हुआ था ये किन दो परिवारों के बीच हुआ था और ये जो युद्ध है ये कितने दिनों तक चला था, ठीक है। चलिए दोस्तों, आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में क्या पूछा गया है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में मुख्य भूमिका निभाने वाली चार महिलाओं के नाम लिखिए, ठीक है। ये जो क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके 2023 में ये क्वेश्चन पूछे जाने वाला है, ठीक है। याद रखिएगा, ये जैक की तरफ से 2018 में पूछा गया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो याद रखिए दोस्तों, चार महिलाओं के नाम क्या क्या, पहला सरोजिनी नायडू, दूसरा बेगम हजरत महल, ठीक है, और तीसरा रानी लक्ष्मीबाई, ठीक है, और चौथा कस्तूरबा गांधी। ये कस्तूरबा गांधी कौन है दोस्तों, आप लोग कमेंट में बताइएगा, इनका महात्मा गांधी के साथ क्या संबंध था, ठीक है, आप लोग कमेंट में बताइएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा, चार महिला जो है दोस्तों, याद रखिएगा, जो स्वतंत्रता आंदोलन में मुख्य भूमिका निभाई थी, एक का नाम है सरोजिनी नायडू, दूसरा का नाम है बेगम हजरत महल, तीसरा का नाम है रानी लक्ष्मीबाई और चौथा कस्तूरबा गांधी। याद कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या पूछा गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, देख सकते हैं।
भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में मुख्य भूमिका निभाने वाले चार पुरुषों के नाम लिखिए, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों सब्जेक्टिव टाइप में, ठीक है। और दो मार्क्स करके ये सब क्वेश्चन पूछे जाएंगे और साथ ही साथ ये एमसीक्यू टाइप में भी आपके बहुत काम आने वाले, ठीक है। तो याद रखिएगा, सारे के सारे याद करके जाइएगा, ठीक है। देख सकते हैं, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में मुख्य भूमिका निभाने वाले चार पुरुषों के नाम निम्नलिखित है, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है दो हज़ार सोलह में भी पूछा गया है, दो हज़ार उन्नीस में भी पूछा गया है और भी बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। और ये क्वेश्चन भी दो हज़ार तेईस में आपको जरूर देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो चार पुरुषों के नाम पूछा गया है, आपको मैं आठ बता दे रहा हूं, ठीक है। कोई चार याद करके लिख दीजिएगा। पहला बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है दोस्तों महात्मा गांधी, आप लोग सब सुने हैं। दूसरा पंडित जवाहरलाल नेहरू जो भारत के पहले प्रधानमंत्री रह चुके हैं। Number three Subhash Chandra Bose, number four doctor Rajendra Prasad, ये भारत के पहला राष्ट्रपति भी थे, ठीक है। और पांचवा नंबर मंगल पांडे, ठीक है। छठा चंद्रशेखर आजाद, सातवां भगत सिंह और आठवां बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। इन आठों नाम को याद कर लीजिएगा, ठीक है। किन्हीं चार का नाम आपको लिख के आना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में क्या पूछा गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अकबर का जन्म कब और कहां हुआ था? ये जो क्वेश्चन है जैक की तरफ से दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया है, ठीक है। अकबर का जन्म कब और कहां हुआ था, ठीक है। तो अकबर का पूरा नाम याद रखिएगा दोस्तों, जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर। क्या नाम दोस्तों? जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर का जन्म पंद्रह अक्टूबर कब हुआ था दोस्तों? पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी में अमरकोट में हुआ था। कहां कहां हुआ था दोस्तों? अमरकोट में हुआ था। कब हुआ था? पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस में, ठीक है। और अकबर का पूरा नाम क्या है दोस्तों? जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया था, आपके एग्जाम में भी जरूर आ सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे, तब तक आप एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए। अकबर द्वारा जजिया कर कब समाप्त किया गया था? ठीक है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिएगा, अकबर द्वारा जजिया कर कब समाप्त किया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव देख सकते हैं क्या है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फाइव में प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्ययन के कौन कौन से स्रोत हैं, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया जैक की तरफ से, ठीक है, कि भारतीय जो इतिहास का अगर आप लोग अध्ययन कीजिएगा तो उनका क्या क्या स्रोत है, इंपॉर्टेंट स्रोत का नाम पूछा गया है। तो आप लोग देख सकते हैं, पहला जो है पुरातात्विक स्रोत, दूसरा साहित्यिक स्रोत और तीसरा विदेशी यात्रियों के विवरण, ठीक है। इन तीनों स्रोत से हम लोग क्या जान सकते हैं दोस्तों? प्राचीन भारतीय इतिहास, ठीक है, एंशिएंट हिस्ट्री को हम लोग जान सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या पूछा गया है, निर्गुण और सगुण भक्ति में क्या अंतर है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, याद रखिएगा। ये जो क्वेश्चन है दो हज़ार सोलह में भी आ चुका है, दो हज़ार अठारह में भी आ चुका है और आपके एग्जाम में भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो निर्गुण और सगुण भक्ति को सिंपल में समझिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है।
तो सगुन भक्ति किसे कहते हैं दोस्तों? सगुन भक्ति में शिव, कौन? भगवान शिव, विष्णु तथा उनके अवतार एवं देवियों की आराधना होती है, ठीक है, जिनकी मूर्त रूप में अवधारणा होती है। मूर्त रूप मतलब दोस्तों मूर्ति के रूप में, ठीक है, याद रखिएगा, मूर्त रूप मतलब मूर्ति के रूप में इसकी आराधना की जाती है, ठीक है। और इंपॉर्टेंट भगवान का नाम याद रखिएगा, शिव और विष्णु और उनके अवतारों और देवियों की, ठीक है। ये था दोस्तों सगुन भक्ति। और निर्गुण से साफ पता चलता है, अगर इसका मूर्त रूप होगा तो ये अमूर्त रूप होगा। क्या हो जाएगा इसका? अमूर्त रूप, निराकार रूप, ठीक है, याद रखिएगा। निर्गुण भक्ति परंपरा में अमूर्त निराकार ब्रह्म की उपासना की जाती है, ठीक है। तो सिंपल में अगर समझे तो सगुन में याद रखिएगा कि सगुन में क्या होता है, मूर्त रूप की पूजा की जाती है और निर्गुण में अमूर्त, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। देख सकते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या पूछा गया है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में मुख्य भूमिका निभाने वाले चार पुरुषों के नाम लिखिए, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जो अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति है दोस्तों, इसको अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है। सब्जेक्टिव में लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाता है ये अठारह सौ सत्तावन, ठीक है, याद रखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जैक का बहुत ही फेवरेट टॉपिक है, ठीक है। जैक की तरफ से हर बार ये टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं, वो भी बड़े बड़े क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो सब्जेक्टिव टाइप में अठारह सौ सत्तावन का क्रांति से बहुत क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, और साथ ही साथ ऑब्जेक्टिव में, ठीक है। और कौन कौन कहां से नेतृत्व किया था ये आंदोलन, ये एमसीक्यू टाइप में बहुत आता है, ठीक है। टेंशन मत लीजिए, ऑब्जेक्टिव हो चाहे सब्जेक्टिव हो, अब लगातार वीडियोस अपलोड होने वाली है। बस आप लोग एक काम कीजिए, इस वीडियो को सारे दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिए और लाइक कीजिए, ठीक है। जितना ज्यादा लाइक्स और कमेंट्स देखने को मिलता है दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो बनाने की इंटेंशन बहुत बढ़ जाती है, ठीक है। इतना ज्यादा एनर्जी आ जाता है आपका लाइक्स और कमेंट्स को देखकर कि मैं लगता हूं रात भर में वीडियोस बना के आप लोग के बीच जल्द से जल्द प्रोवाइड करूं। इसलिए जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक करें और सारे दोस्तों के बीच शेयर कर दें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ने से पहले इसको जान लेते हैं कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था उसमें मुख्य भूमिका निभाने वाले चार पुरुषों के नाम पूछा गया। तो यहाँ पुरुष पात्र पूछे गए हैं, महिला पात्र नहीं, याद रखिएगा। तो जितना भी नाम है याद रखिएगा पुरुष होने चाहिए, ठीक है। कोई कोई झांसी की रानी लिख के आ जाता है, ठीक है, तो झांसी की रानी वो महिला थी, ठीक है। तो पुरुष के नाम आपको बताना है, तो पहला नाम आप लोग जान सकते हैं मंगल पांडे, ठीक है। ये मंगल पांडे बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, ठीक है, याद रखिएगा, जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था, ठीक है। तो मंगल पांडे एक, नंबर टू नाना साहब पेशवा, याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम। तीसरा तात्या टोपे और चौथा कुंवर सिंह और पांचवा बहादुर शाह जफर। चार पांच बता देता हूं, ठीक है। चार का नाम आपको एग्जाम में लिख के आना, ठीक है। अगर चार पुरुष पूछे तो चार का नाम लिखिएगा, दो पुरुषों के नाम पूछे तो दो पुरुष का नाम लिखिएगा, ठीक है। आपको मैं पांच करवा दिया, ठीक है। तो पांच इंपॉर्टेंट नाम याद कर लीजिएगा। पुरुष और महिला में आप लोग अंतर देख लीजिएगा, ठीक है। अगर पुरुष पूछा गया तो पुरुष का नाम लिखिएगा, अगर महिला का नाम पूछा गया तो महिला का नाम लिखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर एट की ओर। देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर एट में क्या पूछा गया है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली दो महिलाओं के नाम लिखिए। यहां पर महिला का नाम आ गया, पहला वाला क्वेश्चन जो था दोस्तों वो पुरुष था, ठीक है। तो यहां पर महिला पूछा है तो दो महिलाओं के नाम बताना है। ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये 2011 में पूछा गया है और भी बहुत बार पूछा गया दोस्तों, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो याद रखिएगा झांसी की रानी रानी लक्ष्मीबाई पहला नाम, और दूसरा दोस्तों बेगम हजरत महल, ठीक है। दोनों का दोनों नाम याद कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। देख सकते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या है कि भक्ति आंदोलन के चार प्रसिद्ध संतों के नाम लिखें। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। भक्ति आंदोलन और सूफी आंदोलन दोनों का दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट आंदोलन है। इससे भर भर के क्वेश्चंस आते हैं, चाहे वो सब्जेक्टिव हो चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो, ठीक है। तो बहुत ही जल्द मैं भक्ति आंदोलन, सूफी आंदोलन, ठीक है, जैन धर्म, बौद्ध धर्म आपके बीच लाने वाला हूं, ठीक है। बहुत ही सारे क्वेश्चंस लाऊंगा, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाऊंगा, ठीक है। क्योंकि अब लगातार वीडियोस अपलोड होने वाली है, चाहे वो हिस्ट्री की हो, चाहे वो पॉलिटिकल साइंस की हो, सोशोलॉजी की हो, कोई भी हो, ठीक है। आप लोग कमेंट में बताइए आप लोग किस किस सब्जेक्ट का तैयारी चाहते हैं, ठीक है। जितना ज्यादा जिस सब्जेक्ट का कमेंट देखने को मिलेगा उस सब्जेक्ट का जल्दी से जल्दी तैयारी इस चैनल के माध्यम से आपको करवाया जाएगा, ठीक है। ये अनिमेष सर का वादा है आपसे, ठीक है। तो जल्दी से कमेंट में बताइए जिस सब्जेक्ट का ज्यादा कमेंट्स आएगा मैं जल्द से जल्द वीडियोस अपलोड करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो याद रखिए दोस्तों, ये जो भक्ति आंदोलन है इनके चार प्रसिद्ध संतों के नाम पूछे गए हैं, ठीक है। तो ये चार प्रसिद्ध संत कौन कौन से थे, यहां पर देखिए पुरुष और महिला नहीं पूछा गया, ठीक है, चार प्रसिद्ध संत पूछा गया। तो यहां पुरुष का नाम भी लिख सकते हैं, महिला का नाम भी लिख सकते हैं। तो पहला नाम याद रखिएगा भक्ति आंदोलन के रामानंद, ठीक है, दूसरा कबीर, तीसरा तुकाराम, चौथा गुरु नानक देव और पांचवा मीराबाई, ठीक है। इन पांचों का नाम याद करके जाइएगा, जितना नाम पूछा जाएगा आप लिख दीजिएगा, ठीक है। अगर दो प्रसिद्ध संतों का नाम पूछा जाएगा तो दो का नाम लिखिएगा, तीन प्रसिद्ध संत पूछे जाएंगे तो तीन लिखिएगा, चार पूछा जाए तो चार, ठीक है। मैं आपको पांच दे देता हूं, ठीक है। पांच कौन कौन से फिर सुन लीजिए, रामानंद, कबीर, तुकाराम, गुरु नानक देव और मीराबाई, ठीक है। किनका जन्म तलवंडी में हुआ है आप लोग बताइएगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। और ये जो कबीर है दोस्तों, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, ठीक है। आप लोग याद कर लीजिएगा, भक्ति आंदोलन के प्रमुख संत में कबीर भी आते हैं, ठीक है। ये जो कबीर है दोस्तों ये बहुत ही अच्छे अच्छे दोहे भी लिखे हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। आज के लास्ट और अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन देख सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अभिलेख किसे कहते हैं। ये जो है जैक के तरफ से 2015 में पूछा गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अभिलेख किसे कहते हैं, ठीक है। आप लोग अशोक के अभिलेख का नाम सुने हैं ना, अशोक के अभिलेख, तो अभिलेख मीन्स क्या होता है ये आपसे पूछा गया है। तो आप लोग याद कीजिएगा कि शासकों या अन्य प्रभावशाली व्यक्तियों द्वारा, किनके द्वारा दोस्तों, शासकों, जो राजा महाराजा होते थे उनको शासक कहते थे, ठीक है। शासकों या अन्य प्रभावशाली व्यक्तियों द्वारा शिलाओं, शिलाओं मीन्स होता है दोस्तों पत्थर, ठीक है, शिलाओं या धातु की चादरों पर खुदे हुए संदेश, विवरण या आदेशों को अभिलेख कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं दोस्तों, अभिलेख कहते हैं। किनको कहते हैं कि शासकों या अन्य प्रभावशाली व्यक्तियों द्वारा शिलाओं एवं धातुओं की चादरों पर खुदे हुए संदेश, विवरण या आदेशों को अभिलेख कहते हैं। ठीक है, प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्ययन के पुरातात्विक स्रोतों के रूप में अभिलेख का भी बहुत ही अत्यधिक महत्व है। ठीक है, याद रखिएगा अशोक के जो अभिलेख है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आप लोग कमेंट में बताइए अशोक के कितने नंबर के अभिलेख में कलिंग युद्ध के वर्णन मिलता है। ठीक है, कलिंग युद्ध के बारे में वर्णन किस अभिलेख में मिलता है अशोक के। ठीक है, आप लोग कमेंट में बताइएगा। तो ये था दोस्तों आज का टॉप इंपॉर्टेंट हिस्ट्री के क्वेश्चंस। ठीक है, ये क्वेश्चंस आपके सब्जेक्टिव ही नहीं आपके ऑब्जेक्टिव में भी बहुत काम आने वाले हैं। और सब्जेक्टिव में ये जो क्वेश्चंस है दोस्तों दो मार्क्स करके पूछे जाने वाले। ठीक है, आप जो सेक्शन ए देख सकते हैं उसमें आपको दो मार्क्स के सेवन क्वेश्चंस दिए जाएंगे, जिनके आपको पांच के उत्तर देने हैं, यानी टू इंटू फाइव यानी दस मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ठीक है, एक से एक धाकड़ वीडियोस आने वाली है दोस्तों। आप लोग कमेंट बताइए किस सब्जेक्ट का आप लोग तैयारी चाहते हैं इस चैनल के माध्यम से, जल्द से जल्द प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा दोस्तों। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।